तो देखें इसके अदर बता रहा है लिटरल क्या होते हैं ठीक है आज एक सवाल भी आज गलत हो गया आप लिटरल एंड कॉंस्टन लिटरल इस पीस ओफ डेटा डेटी इंडिरेक्ली इंट दे सब्सक्राइब कोई भी डेटा का डेटा हो सकता है ठीक है जो कि हम डायरेक्ली अपने प्रोग्राम में लिखते हैं वन आफ दा मॉस्ट कॉमन यूज अफ लिटरल इस असाइन वैल्यू अवैरियेबल देखो यह स्टेट्मेंट कल आपने पड़ी थी जाजब क्या हो रहा है है मैं यह मै यह क्या हुरओ है यह क्या है मतलब है अब दल्ब को एक वैल्यू असाइन किये अगर यह नंबर है तो यह इसकी वैल्यू है अब यहाँ पर यह अब्या यह समझा किसे केते हैं, देखो ये जो number आपने directly लिखा है न, ये अक literal number है, और ये literal number आपने value बना के इस पे assign कर दिया है, ये देखो, ये ही कहा रहा है, for example, in the following example, statement azim number isn't a variable that statement assigns the literal value 100 to the variable number, ये ही कहा रहा है, कि ये एक variable है, और इसको हमने जो value यह नंबर है इस नंबर को हम यहां पे कहेंगे यह लिट्रल नंबर है थीक है यह लिट्रल नंबर है अन्य दूसरा लिट्रल का इस्तमाल क्या होता है कि कोई भी चीज इस्क्रीन पे दिखाने के लिए इस्तमाल होते हैं फुर इक्षेम्पल ऩॉट्फर लिट्रल स्वलक्म दौग्यण अब यह प्रोग्राम लिखा हुआ है अगयो यह प्रोग्राम इस्ट्रम एक इस्ट्रीश के वारी में फंक्षन है यह क्या किया है एक इंटीजर वेरीबल डिक्लियर किया है इसमें कुई ल है 20 इसकी वैल्यू बन जाएगी जब यह पोड चलेगा लेकिन यहां पर इस 20 को हम कहेंगे एक लिट्रल नंबर है लिट्रल अच्छा यह भी लिट्रल्स हैं यह जो मैसेज़स दिखा रहे होते हैं अपने प्रोग्राम में यह भी लिट्रल्स हैं ठीक है और यह क्या है यह व लिट्रल्स भी कहते हैं कॉंस्टेंट भी कहते हैं लिट्रल्स भी कहते हैं हां लेकिन अब चुके बुक्स में वर्ड यूज हो रहा है लिट्रल्स तो आप इसको लिट्रल्स ही कहें ठीक है अब आजाए नीचे तो यह बता रहा है देखें 20 लिट्रल है कौन सा लिट्रल ह इंटीजर लिटरल है टुड़े वी सोल्ड लिटरल है कौन सा लिटरल है स्टिंग लिटरल है बुशेज एंड एपल्स इंटीजर लिटरल है बास समझ में आई तो यह जो प्रोग्राम में मैसेचेज या डिरेक्ली वैल्यू लिग दी जाती है चाहे वो नंबर हो या तो डेसीमल लिटरल भी हो सकते हैं अगर यह पॉइंट वाली कोई वाली होती तो डेसीमल लिटरल है लिटरस आइस चले अब इस प्रोग्राम में देखें आप बताइए इस प्रोग्राम में लिटरल्स मैं पूछूँगा यह बताएं, यह क्या है, आपने बताना है, यह integer variable है, यह string variable है, यह integer literal है, string literal है, क्या है, ठीक है, अब आपने बता रहा है, यह statement क्या है, सुभान अल्ला बताएगा बहुत है, क्या चीज, हाँ, अनस, इस ट्रिंग और इंटरियर दो ना है, सांते इस ट्रिंग लिटरल है नहीं है, इस ट्रिंग कॉंस्टेंट है, यह की variable का पार्ट नहीं है, यह है string literal, जिसको हम string constant भी कह सकते हैं, है ओके चले दिए अब यह बताइए यह क्या है शाजेब कि इस्ट्रिंग वेलिए वसीम कि इस्ट्रिंग और इंटीजर दो माना माई मुर्स गड़ती है यह यह स्ट्रिंग है कि क्या एसाइल यह किस टाइप का वेरियवल है कि देखें इस वेरियवल की टाइप उपर बताईए ना इंट लिटर तो यह इंटीजर वेरियवल है है ठीक है ना ओके यह क्या है कांतेश कि पर तुब भूल जाता है तो सवाल का जवाब देना हो दो ना कि कौन सा लिटरेल कि इंटीजर लिटरल है यह सही है ओके यह क्या है शाज़े लिटरल है यह भी कौन सा लिटरल है कि इस टिरिए हैं आदब को दो से लिटरल हाँ वसीं इंटीजर इंटीजर लिटरल ले देखो लिटरल हमेशा कॉंस्टेंट डवल कोड़ीया सिंगल कोड़ में लिखा जाएगा यह लिटल क्या है उपर पढ़के आओना प्रोग्रेम में यह क्या हुए इंटीजर वैरीबल यहां पर इंटीजर वैरीबल का कामक्र साओं तो है तो विक्माग लढ़ा और लृब इस प्रोग्राम में क्या हूरा है था कंसाय सतंव के उस्ट कूछ tha और इंटीजर माने नंबर इंट गलत हाँ क्या है अनस सुभानाला है कि स्ट्रिंग लिटरल है ना यह वह देखे ना यह डबल कोड में लिखा गया ना अब यह देखे ना आप सही हाँ हाँ डबल कोड में जो दो भी लिखे जाएंगे वह स्ट्रिंग्स लिटरल सी होंगे लेटर वर्ट्स प्रेशिस संदेंसे आपको बगालता यह आप पर आपने बोड़ा इंटीजन नंबर वेरीबल डिक्लियर लेकिन अगर वेरीबल लिखता तो डबल कोड के बगेर लिखता उसने डबल कोड में लिखा है तो यह स्ट्रिंग लिटरल से ठीक है ना वेरीबल लेटरल बताया करो कौन सांब्स स्क्राइप इसकी जो कानतेश चैनली लिखें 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 नंबर सब्सक्राइब इसक्त यह गता है क्योडें अब एक वरड़ी आइडन टीसे ऐडेंटीटी डिमाने क्या होता है शनाक पहचान प्यंतिशन अब रहें इंगे और है आए-चा तुझी अइंठेटीड 시म नालू ओना तुझी आइडेंठीटि क्षालर अन्स रजा ये इसकी आइडेंधुत ह्रू यह कहने के वजह हिस안 क्या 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 देते हैं डिदेड़ रिप्रेडेसेंट सम ऐलिमेंट ऑफ प्रोग्राम जो प्रोग्राम के कुछ नाम लेकल वूरे में को रखाता है तो यह इसका नाम पार्णा Patch यह तो इसका यक्रिये में सब्सक्राइब का नाम उसका अपनी मरसी से रख सकते हो काका मामू बाबूश होना ठीक है साजित माजित जो भी रखना चाहो रख सकते हो यह मसला नहीं है लेकिन के जो कबार्ड है ना वो नहीं रखने आपने तो आपको तो पता ही नहीं होंगे सी की कमार्ड कुन सी है तो यह मैंने कल आपको पूरा भेजा था पीडिएफ के कमार्ड है इनमें से कोई भी नाम आप वेरिवल का नहीं रख सकते हैं ठीक है असान कर दिया की वर्ड मेंग दा और दे लेंग्विज इन स्पेसिफिक परपस कंप्लीट लिस्ट ऑफ दा कीवर्ड सार ठीक है यह भी क्लियर होगे आपको लोवर के सगाएं बढ़ा नोट दे आर आल लोवर केस लोवर केस मानें चोटी एबीसी के सारी कवाड छोटी एबीसी में लिखी जाती है अधिक है अच्छा जी तो चले आगे चलते हैं लीगल लीगल आइडिटिफायर क्या होते हैं क्या रहा है रिगार्डलेस ऑफ विच टाय स्टाइल यू अडॉप वी कंसिस्टंट मैंग यूर वैरिवल नाम एस संसिबल वही कह रहा है जो मैंने कल समझाता है अपने वैरिवल के नाम मिनिंग फुल रखें कि चोटे ऐसे रखेंगे तो अलग होगा बड़े किसी से भी शुरू कर सकते हैं कोई सिंबल यूज नहीं कर सकते हैं जीरो नाइन से शुरू नहीं कर सकते हैं वैरिवल का नाम बाद में लगा सकते हैं कोई अब डेस बीश वीक ऐसे भी लिख सकते है यह लीगल है 3-D ग्राफ यह इलीगल एसे क्याशिकिए यह यह लीगल है इसमें आप ने सिंबल यूज नहीं कर सकते हैं लेटर से शुरू करना है ठीक है ना बीच में बीच में आखर में यूज कर सकते हैं शुरू में नहीं करें बताएं सब्सक्राइब यह लिगल हो रहा है यह लीगल हो रहा है तो यह कल आपको मैंने चाड भेजा उसके अंदर देखा होगा आपने तो शॉर्ट जो वेरिवल हैंट एंटीजर वह मैंमो और उसके अंदर हम maximum positive value 32,776 और negative value 32,778 यह store कर सकते हैं, इससे बड़ी value या इससे छोटी value को वो store नहीं करेगा, अगर आप इससे बड़ी value लिखेंगे तो एक्सेप्ट ही नहीं करेगा, फिर जो मैंने आपको बताया integer, अच्छा अब यह unsign क्या होते हैं इसको मैं बताता हू integer, integer 4 byte memory में consume करेगा, अब अगले सवाल में यह आपके टेस्ट में सवाल आएंगे, यह रखी का बता रहूं, memory में कितने byte consume करेगा, 4 byte, तो maximum value अब इसको याद करना मुश्किल है, तो कैसे करेंगे याद इसको, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2 power 9, और 2 power minus 9, सही कहा, ठीक है, तो आप इतनी बड़ी value यह store कर सकता है, अब यह बनने 3, 6, 9, 13, 13, 1000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, अरब, दो अरब positive और दो अरब negative numbers को store कर सकता है, इससे बड़ी value को यह store नहीं कर सकेगा, कौन सा? इंटीजर, और memory में कितने byte consume करेगा, 4 byte, जैसे मिसाल के तोरो पे, आपके पास memory है, hard disk है दस बाइट की अगर आपने एक वेरिबल बनाया इंटीजर तो चार बाइट चले जाएंगे तो बागी कितने बचेंगे छे और अगर आपने शौट बनाया तो दो बाइट चले home लें लोगंटीजर एकर ठाइफ रखेंगे तो यह memory में चारवाइट ही लेगा इनिजर 4 बाइफ ले रहा है ओर वह मादला है इस पर वाई रिख सेम ही मामनला हे है कि सेरा ही इनको मामला है सही है समस्जमि आगे नीगेटिव और इत्नी बड़ी वैल्यू कितने हों थार यह सी के चार्ट में यह कुछ और तरीके से बताया गया है । ठीक है अ तो गया अब यह तो गए, डायकली शॉर्ट इंट, लॉंग, लोग, लोग, सही है, लेकिन यह सारे वैरियेवल लI kolmus tres double want value स्टोर करेंगे की व्यूंट्प IPS को स्टोर नहीं करेंगे पॉयंट वाली वैली को स्टोर करेंग अब ये unsigned क्या होते हैं 288 कोई भी वेरिवल केक्टर कड़ने से पहले जैसे शॉउट कि देखें हैं यह मेरे क्या है दो बाजू है कि तो उपड़ा मैथमेटिक स्क्रेंटर पॉजिटिव नंबर और नेगटिव नंबर तीचर इसे बनाता था बुला यह समझो यह 0 है यह मेरा राइट hand positive है यह मेरा left hand क्या है negative तो यह 0 है 0 यह plus 1 plus 2 plus 3 ऐसे चलेंगे और minus पे किसे चलेंगे minus वर हां इसे ऐसे जाएंगे आगे ठीकि ना ए ऐसी समझाया था teacher ने हो तो यह समझो कि अगर यह मेरे दो हात है और यह एक मीटर का है और यह 1 मीटर का है तो मैं एक मीटर positive और 1 सकेथ मीटर नंगिव जाने की सलाइथ रखता हूँ अबEdgan से क्या होगा यह वाला हाथ डी वाला मैंने है यहां से निकाल के जोडऄ दिआ इस पॉजिटिव वाले हissa मैं है तो क्या हो गया अब मैं पॉजिटिव सैट पे ढबतार यह समय है यह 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 dhb और 32,700 सब्सक्राइब अब नेगेटिव वैल्यू स्टोर ही नहीं कर सकेगा यह इस पॉजिटिव वैल्यू स्टार्ट करेगा स्टार्ट बिज रो और यह दोनों प्लस हो जाएंगे तो दोनों मिलके कितने बच जाएंगे बास समझ में आई? मेमूरी में उतने ही बाइट लेगा लेकिन अंसाइन लगाने से हम इसका एक हाथ काड़ देगे नेगेटिव वाला यह पॉजिटिव साइट को डबल कर लेगा अपनी बास समझ में आगई? इसकी और अच्छी सूटेबल एक्जामन हो सकते हैं बस यह है जिसके साथ अंसाइन लगाओगे वो अपनी पॉजिटिव साइट को डबल कर देगा और नेगेटिव साइट को बंग कर देगा तो अंसाइन कीवर्ड क्या करता है वेरिबल की नेगेटिव वैल्यू स्टोर करने की सलाहित को खतम कर देता है और वो एड़ कर देता है पॉ इंटीजर मंत ऐसे बना सकते हैं और शॉट के साथ देखें आइंटी भी यूज कर लिए इसमें शॉट इंट ठीक है न तो यहां पर शॉट इंट इस तरह से करना है ठीक है तो उसके साथ देखें अंसाइंड शॉट इंट ऐसे लिखेंगे यह कमार्ड है यह इस तरह का यह अ करेंगे यह शॉटर करेंगा यह पॉजिटिव न डिगभन इлекंड गया और यह सिर्फ वजिटिव शॉट करेंगे ठीक है बासमझ में यह चार्ड याद करना पढ़ेगा यह मैंने भेजावाइब उसके अंदर याद कर ले रहा है तो इच अप्ट इटाइब में टेबल इसक्सक्राइब एक्सपड़ अपर शॉर्ट इन के अब इनको पढ़ना कैसे शॉर्ट इंको पढ़ेंगे शॉर्ट इ इनको पढ़ेंगे लंग और अंसाइंड लोंग लोंग पढ़ेंगे अंचाइंड लॉंग है एक इंको कैसे पढ़ना है कि अप चले आगे मैं अच्छा विकाँ नोग्द एुस्टे अंको नियुक्त इस तरह से आखरेके आप डिफाइन करने वेरिजी की कुछ यह मैं आपको समय आड़ कर दूं क्या कि कल वाली फाइल कुल के स्मय आड़ कर देता हूं कि अब कि समझ में आ रही बात या नहीं आ रही है दिक्कत दो रही है तो बता दो मुझे कि हुं कि अब करों है वह देख लोस में यह ना तुम्हें झाल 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 लो और यह तुम्हारे लिए करके भेज रहाँ ताकि तुम इसको पढ़ लो और यह तुम्हें सब्सक्रिंट के बड़न से नहीं प्रिंट स्क्रिंट के बड़न से अच्छा दा लोग लोग एंट यूण लोग लोग टाइप वर इंट्रोड्यूजड इन सी प्लस प्लस ये जुमला याद कर लें यह सी में डेटा टाइप इंट्रड्यूस नहीं कराये गई थी इसलिए इसने इसने जुमला इसके अंदर आपको लिख के लिए ठीक है लो ओंग लोग इन्ट और लोग लोग एक डेटाइप यह सी प्लस प्लस में इंट्रिद्यूस करें जहीं हैं सी में यह नहीं थी और यह सिर्फ कुन सा नंबर इस ने टो जाएगा। लेकिन माइल्स में सिर्फ पॉजटिव नंबर जाएगा। और देज में पॉजिटिव नेगेटिव नमबर दोनों स्टोर हो सकता है तो इसके आउटपूट्स इसने बनाए मैं यह प्रोग्राम का एक तुकड़ा है इसमें से ने दिया है ठीक है न तो यह मैं आपको भेज़ देता हूं ताकि आप इसको प्रफॉर्म करके देख लें हुआ आप क्या रहा हैं ओने टो इसकने साइज कोने से होते हैं कि रहाएं इन दैसिमल प्लेंट इंटेसितite टेंटे lesa और about 10 बेखम है और यहाँ है है एक साला करतल देखना है each of the statements assigns the integer literals to a variable, one of the pleasing the characters of C++ that is allows you to control almost every aspect of the program if you need to change the way something is stored in memory the tools are provided to the data, C in there is a good structure in which you can store with what type of data, and every tool is available for example if you are in a situation where you have an integer little but you need to be stored in memory as long integer uh rest rest assured this is situation that does arise simply allow to force an integer little to be stored as long integer by placing literals l and of the number here is an example if you are in the situation where you have an integer literal but you need to be stored in memory as long integer long assured this situation we does arise c++ allows force integer little to be stored as long integer by placing later l मतलब यह इंटीजर था इसको लोंग के तोर पर हमें स्टोर करना है तो यहां पर आगे इसके क्या लिख देंगे लिख देंगे तो आप्वीटर साइंस हेग्चाडेसिमल अब यह हैजाडेसिमल अप्र लिटल्स क्या होते हैं यह पढ़ें कभी हैजा अचाडेसिमल लिट्र लेटल्स प्रोग्रामर कॉमैल नीइक्स्प्रेस वेल्यू इन neighboring system that decimal base hexadecimal 16 देखो जो हम numbering system इस्तमाल कर रहे न वह decimal हमारे पास दर्स डिजिट है कितने दिजिट है यह और hexadecimal number system में कितने डिजिट होते हैं सोलह फोजो सौला होते हैं और octal system में कितने होते हैं आथ होते हैं और यह contain करते हैं programmer को task convenient to decimal program do programmer को आगे काम करने में help करते हैं जो आप बनेंगे program में c++ allows all integer express in decimal you have hexadecimal numbers by placing 0x in front of them 0x shows the hexadecimal f4 would be expressed in c++ अब अगर आपको hexadecimal में कोई number store करना है यानि कि किरा है कि c++ जो भी number store करता है वो integer form में कर लेता है decimal number system में ठीक है जो हम यूज करते हैं लेकिन अगर आपको hexadecimal number system में कोई number store करना है तो उसके आगे 0x करके फिर वो लिखना है आपने तो वो hexadecimal numbering system में save होगा similarly octal number मस्प्रेस 0 not oh for example octal 31 would be written as 031 और अगर octal में store कराना है तो 031 करके store कराना है अब यह थोड़ा सा बामला ऐसा है कि इसको पहले आपको यह नंबरिंग system पढ़ने पढ़ेंगे फिर जाके आपको समझवाएगा यह वैल्यू के से store हो रही है ठीक है ना which of the following is illegal variable definition अब यह कुछ इसके हवाले से सवाल आते हैं जो आपको सवाल करके इसका जवाब देना है श्यूलाइब इसको इपरी